बियर पीने से आपकी किडनी की पथरी का दर्द नहीं उठता या पथरी निकल जाती है तो उसका भी मिथ क्लियर करो सिंस आप एक किडनी एक्सपर्ट हो।
ये तो सारे पेशेंट भी आगे पूछते हैं डॉक्टर साहब पथरी है बियर पी लूँ? मैडम साथ में बैठी होती है पी लूँ? और हम उनको कहते हैं कि देखो नहीं ज़रूरत नहीं है। अगर आपको स्टोन नहीं है और आप बियर पी रहे हो तो वो स्टोन बना रही है याद रखना।
अच्छा।
उसमें ऑक्सलेट है हाँ उसमें ऑक्सलेट है वो पथरी बनाएगी उस पर पूरी रिसर्च हो चुकी है।
उल्टा हो रहा है।
अगर पथरी फंसी हुई है मतलब उसने यूरिन को रोक रखा है यूरिन बंद हो रहा है निकल नहीं पा रहा ब्लॉकेज कर रखा है तब जब हम बियर पीते हैं तो वो एक डायूरेटिक की तरह काम करती है बहुत ज़्यादा यूरिन बना रही होती है प्रेशर बनाती है तब वो पथरी पास हो जाती है। तो आप उसे कब पी रहे हो वो मायने रखता है है ना? अब वो कैलिक्स में पड़ी हुई है कहीं ब्लॉकेज नहीं कर रखा उसने यूरिन का आप पथरी वो बियर पियोगे पथरी बड़ी हो जाएगी।
हम्म। सर ये पथरी की ना प्रॉब्लम आजकल यंगस्टर्स में भी बहुत हो रही है। ये मैं, मैं थोड़ा जानना चाहता हूँ ये बनती कैसे है? क्योंकि हमने सुना है कभी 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 वैसे बता रहा हूँ कि शिकंजी पी रहे होते हैं नींबू का बीज चला गया या टमाटर के बीज चले गए तो उनसे वो पथरी डेवलप हो जाती है। या कई लोग कहते हैं कि दवाइयों के वो दवाइयाँ खाते हैं हम उससे पथरी बन जाती है जो छोटे छोटे पीसेस या जो डाइजेस्ट नहीं होते तो ये बनती कैसे है? थोड़ा इसके बारे में बताओगे?
देखो जो भी आप खाना खाते हो ना वो किडनी तक पहुंचता ही नहीं है।
हम्म।
डायरेक्ट नहीं पहुंचता वो पहले आपके माउथ से गया आपके स्टमक में गया स्टमक से डिओडेनम में गया उसके बाद अपनी स्मॉल इंटेस्टाइन लार्ज इंटेस्टाइन और फाइनली वो बाहर। अब जो उसके अंदर सामान था जो बॉडी ने एब्जॉर्ब किया ब्लड में लेकर आया अब उससे पथरी बन सकती है। अब जो हमारी जो स्टोन फॉर्मेशन होती है उसमें कैल्शियम के और ऑक्सलेट के स्टोन सबसे ज़्यादा होते हैं यूरिक एसिड के स्टोन सबसे ज़्यादा होते हैं। तो अगर आप खाना ऐसा खा रहे हो जिसमें ऑक्सलेट ज़्यादा है कैल्शियम ज़्यादा है
कौन से कौन से खाने होते हैं ऐसे?
जैसे आप टमाटर की बात कर रहे थे तो टमाटर के बीजों के अंदर ऑक्सलेट होता है बट वो इतना कम होता है कि पथरी बनाने में से बीस साल लगते हैं।
अच्छा।
ठीक है? दूसरी चीज़ है कि आप पानी का इंटेक कितना करते हो। अगर आप पानी का इंटेक कम कर रहे हो तो पथरी बनने के चांसेस ज़्यादा हैं। अगर आप पानी का इंटेक अच्छी तरीके से करते रहते हो, प्यास लगने पे पानी पी रहे हो, खुल के पानी पी रहे हो, तो वहीं पे स्टोन बन नहीं पाता, क्योंकि जो भी वहाँ पे पथरी बनाने वाली चीज़ है वो तो फ्लश आउट हो गई, तो वो इकट्ठा ही नहीं हो पाता। तो वाटर का इंटेक प्रॉपर रखना है और खाने को आप इस तरह से जज मत करो कि इसे पथरी बनती है इसे नहीं बनती। अब बन गई है तो वो निकलेगी, दिस वे और that way.
Sir हमारे कुछ जानकार है जिनके पास जिनके मतलब किडनी में स्टोन है और उनसे हम यही सुनते आते हैं यार इतने साल हो गए हैं वो निकल नहीं रहा है अटका हुआ है ट्रीटमेंट भी चल रहा है। तो मैं जानना चाहता हूँ अगर आपके पास कोई पेशेंट आता है तो आप कितने दिन में उसको ट्रीट कर देते हैं और आपका क्या तरीका होता है?
हाँ। देखो Kidney Stone के पेशेंट हम ज़्यादा देखते नहीं है, बट मैं फिर भी समझा देता हूँ। अगर पथरी का साइज सात से आठ एम एम के आसपास का है ना, या उससे छोटा है और वो फंसी हुई है तो निकल जाएगी।
पानी पियो खूब सारा, गन्ने का जूस पी लो, जूसेस पी लो, और बियर की आप बात कर रहे थे उस टाइम में बियर भी पी सकते हो अगर फंसी हुई है तो।
फंस रही है।
अगर पथरी कैलिक्स में बैठी हुई है, किडनी का एक हिस्सा होता है कैलिक्स, अगर वहां पे बैठी हुई है तो वो आपकी बियर पीने से नहीं निकलेगी, पानी पीने से नहीं निकलेगी जब तक वो फंस नहीं जाती, ठीक है। अब उसका साइज मैटर करता है कि उसको सर्जरी की ज़रूरत है या फिर वो ऐसे निकल जाएगी। तो अगर स्टोन का साइज सात आठ एम एम का है तो निकल जाएगी, उससे ऊपर है तो क्योंकि नली इतनी पतली है, अगर वो वहाँ पे फंस गई तो निकल नहीं पाएगी। तो साइज उसमें वहाँ पे मैटर करता है, ठीक है। अगर साइज बड़ा है don't take risk.
हाँ सर, आपके थोड़े क्लाइंट एक्सपीरियंस समझते हैं, आपके पास कैसे लोग आते हैं किडनी की प्रॉब्लम्स लेकर, उनको और किस तरीके की प्रॉब्लम
नहीं, मेरे पास जो पेशेंट आते हैं वो किडनी फेलियर के ज़्यादा होते हैं।
फेलियर ही,
हाँ, किडनी खराब हो रही है, क्रिएटिनिन बढ़ रहा है, यूरिया बढ़ रहा है, तो वो वाले पेशेंट ज़्यादा होते हैं।
तो उनको आप फिर मेडिकली ट्रीट करते हो, मतलब सर्जरी ऑपरेशन ही ऑप्शन है या फिर कुछ और भी ऑप्शन है, लाइफस्टाइल चेंजेस भी?
नहीं, उसमें सर्जरी सर्जरी नहीं करते, सर्जरी तो कभी भी उसमें एडवाइस नहीं होती। उसमें डायलिसिस, उसके बाद अगर काम बन जाता है ठीक है, नहीं बनता तो ट्रांसप्लांट का ऑप्शन होता है। तो किडनी खराब क्यों होती है ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जो किडनी जो खराब हो रही है, एट्टी परसेंट गलतियां हमारी ही होती हैं। आपका बीपी था, आपने ध्यान नहीं दिया, आपने अपनी बॉडी को चेंज नहीं किया, अपने खाने को चेंज नहीं किया, टाइम पे मेडिसिन नहीं ली, अब उस हाई ब्लड प्रेशर की वजह से किडनी खराब हो गई। इसी तरह से डायबिटीज़, अब डायबिटीज़ पता है मुझे कई सालों से है, डॉक्टर ने बोला है कि मेडिसिन खाते रहो, काम चलता रहेगा। तो पेशेंट क्या करता है, अरे डायबिटीज़ ही तो है, हर दूसरे घर में होती है, कुछ नहीं होता, डॉक्टर साहब ऐसे ही बोलते हैं। तो जो आपकी शुगर लेवल बढ़ रहे हैं वो आपकी किडनी पे इम्पैक्ट डाल रहे हैं। या तो शुगर ठीक कर लो या फिर किडनी का ध्यान साथ में रख लो। तो अगर हम इन दो बीमारी को निकाल देना तो 80 परसेंट किडनी की बीमारियां होंगी ही नहीं। तो लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स हैं, मतलब किडनी फेलियर 80 परसेंट तो लाइफस्टाइल डिसऑर्डर हो गया, गलत खाने पीने की वजह से, स्ट्रेस की वजह से बीमारी डेवलप हो गई।
सर जैसे आपने कहा कि हम लोग चेक ही नहीं कराते, हमें पता ही नहीं होता कि बीपी बढ़ा हुआ है, तो मैं चाहता हूँ कुछ ऐसे सिम्टम्स आप बताइए कि हमें चेक कराने की नीड पता चले, क्योंकि हम छोटी मोटी चीज़ें तो ऐसी ही सोचते हैं, तो ऐसी ही हो रहा है।
हम्म बस यही अप्रोच है ना, यही अप्रोच बदलना है।
<laughs> वही मैं चाह रहा हूँ कि आप कुछ ऐसे सिम्टम्स बताओ कि हमारे जो व्यूअर्स हैं वो देख रहे हो तो उन्हें थोड़ा सा अवेकनिंग हो जाए कि नहीं यार ये।
तो ऐसे देखो, जितने भी डॉक्टर्स हैं, अच्छे डॉक्टर्स हैं, आपको कहेंगे कि रेगुलर बेसिस पे बीपी शुगर का टेस्ट करवाओ, खासकर थर्टी के बाद तो खासकर, ठीक है। मगर अगर आपको हेडेक बना रहता है, बार बार होता है, सिर में भारीपन बन जाता है, तो वो पहला साइन होता है जो आपको मिल सकता है हाई ब्लड प्रेशर की वजह से, ठीक है।
ओके।
अगर बीपी बहुत बढ़ जाएगा तो फिर वो वॉमिटिंग और you know वो वाली दिक्कतें आनी शुरू होती हैं, बट उससे पहले हेडेक से ज़्यादा कुछ नहीं पता लगता। घबराहट हो सकती है, थोड़ी बहुत घबराहट हो गई, इससे ज़्यादा बीपी में कुछ नहीं पता लगता कि बीपी बढ़ा हुआ है।
वो चेक करवाने पे ही पता लगता है। तो किडनी पूरी खराब हो जाती है तब पता लगता है कि बीपी भी था और किडनी भी खराब हो गई।
हाँ।
क्योंकि अगर बीपी एकदम तेज़ी से बढ़ेगा ना तो महसूस होगा। अगर वो धीरे धीरे सालों साल में धीरे धीरे बढ़ता रहा, एक एक पॉइंट दो दो पॉइंट, नहीं पता लगता। तभी तो इसको हम साइलेंट किलर भी कहते हैं कि किडनी खराब हो गई, पता ही नहीं लगता किडनी खराब हो गई।
एकदम ही इम्पैक्ट आता है सीधा।